मुझे पता है आपका भी बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, तभी आप मेरी वीडियो को देखने आए हैं। अगर आप कंघा करते हैं और आपके भी इतने बाल निकलते हैं और आप एकदम घबरा जाते हैं, तो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप चाहे कंघा कर रही हो या फिर हेयर वॉश कर रही हो या फिर बालों में हाथ डाल रही हो और आपका भर भर के बाल निकल रहा है, तो अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका स्कैल्प भी दिखने लगी है, बाल बहुत ज़्यादा पतले हो गए हैं और आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कौन सी रेमेडी का जो है इस्तेमाल करें जिससे हमारी पतली चोटी मोटी हो जाए और नए बाल आना शुरू हो जाए, तो आप पहली बात तो इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि आज जो रेमेडी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ऐसी रेमेडी आपको बताने वाली हूँ जो आप पूरे दिन भर में 3 बार भी लगा लेंगे, 4 बार भी लगा लेंगे, फिर भी आपके बाल बालों में किसी भी तरीके की स्मेल नहीं आएगी, बाल बिल्कुल चिपचिपे नहीं होंगे, कहीं भी लगा के घूम सकते हैं और बाल इतने ग्रो होंगे जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा लंबे होंगे और घने होंगे। इस रेमेडी को बनाना कैसे है, इसलिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है, बीच में बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, वरना आपको जानकारी पूरी नहीं मिल पाती है। बस मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको रेमेडी यूजफुल लगे, अच्छी लगे, तो आपको करना है लाइक और अपने फ्रेंड्स लोगों में शेयर। तो इस रेमेडी बनाने के लिए आप कोई भी बर्तन ले लीजिए, गैस पे रख दीजिए, गैस के फ्लेम को लो रखिए। उसके बाद ऐड कर दीजिए 1 से 1.5 गिलास पानी। उसके बाद आपको यहाँ पर जो ऐड करना है वो है रोजमेरी लीव्स। ठीक है, अगर आपके यहाँ फ्रेश वाली लीव्स मिलती हैं रोजमेरी की तो बहुत अच्छी बात है, तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ फ्रेश वाली नहीं है तो आप मेरी तरह ड्राई वाली यूज़ कर सकते हैं। ये आपको अमेज़न, फ्लिपकार्ट पे इजीली मिल जाएगा अगर आप सर्च करेंगे तो। ठीक है, 3 चम्मच आपको रोजमेरी लीव्स लेनी है ड्राई वाली और अच्छे से इस पानी को उबालना है। तो 5 से 10 मिनट आप अच्छे से इस पानी को उबाल लीजिए। और फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपको ये रेमेडी इसलिए बता रही हूँ क्योंकि बहुत इस मौसम में बहुत चिपचिपाहट होती है, तेल लगाने का मन नहीं करता, बहुत ज़्यादा उमस होती है, बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। बालों को झड़ने के साथ साथ बालों को ग्रो भी कराना है, बेबी हेयर्स जो है वो ग्रो होने लगे, नए बाल आने लगे, तो उसके लिए रेमेडी परफेक्ट है। गारंटी से आपका बाल बढ़ेगा, बाल झड़ेगा नहीं। बस आपको कंटिन्यू इस रेमेडी को लगाना है। अगर आप भरोसा करके इस रेमेडी को लगाते हैं तो यकीनन आपके बाल बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाएंगे। मेरी तरह, मेरे बाल भी लंबे हैं, ठीक है। जो चीज़ मैं यूज़ करती हूँ तभी मैं आप लोगों को आप लोगों से शेयर करती हूँ। अगर मेरी बात पे विश्वास नहीं है तो रोज़मेरी के रोज़मेरी के बारे में आप गूगल कर सकते हैं, बहुत फ़ायदे हैं। जब 5 से 10 मिनट हो जाएं, ठंडा होने के लिए रख दें और ठंडा हो जाए उसके बाद आप छन्नी की मदद से छान लीजिए। हमें इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना, बस ये खाली पानी है, रोज़ मेरी वाटर है ये, ठीक है।
अब हम इसको लगाएंगे कैसे? आप चाहें तो स्प्रे बॉटल में इसको डाल के लगा सकते हैं। एप्लीकेशन बहुत इजी हो जाता है अगर हम स्प्रे बॉटल में ट्रांसफ़र करके लगाते हैं तो, या फिर कॉटन की मदद से आप अपने बालों में लगा सकते हैं। कोई भी आप स्प्रे बॉटल ले लीजिए जो भी आपके घर में पड़ी हो, और अपने बालों में जो है इसको लगाना शुरू कर दें। बस आपको पहले अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब करना है। कॉम्ब करने के बाद जो है आपको अपने पूरे बालों में इसको अप्लाई करना है। आप ऑफिस जा रहे हो, बाल काट रहे हो, तब आप इसका जो है इस्तेमाल कर सकती हैं। आप रात में सोने जा रहे हो तो आप इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। अगर आप कुछ भी नहीं कर रही हैं, खाली बैठी हैं, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। जब भी आपको टाइम मिले बस आप इसका इस्तेमाल कर लीजिए, ठीक है। दिन भर में आप 2 से 3 बार इसको लगा लीजिए और जब भी आपका मन करे तब तब आप इस रेमेडी को लगाएं और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि आप इसको लगाएं तो आपको हेयर वॉश तुरंत ही करना है, ऐसा कुछ नहीं है। 2 दिन बाद, 3 दिन बाद, जब भी आपका मन करे तब आप इसका हेयर वॉश कर लीजिए। इतनी पावरफुल रेमेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप इसको 15 दिन भी मेरे बताए हुए तरीके से लगा लेते हैं ना, तो रिजल्ट आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, गारंटी से आपको रिजल्ट मिलेंगे। बस आपको करना होगा, ठीक है। इसके बारे में मैं आपको बता ही नहीं रही कि आप वीक में कितनी बार लगाएं। जब जब आपको टाइम मिले, जब जब आपको लगे कि हाँ बालों में स्प्रे करना है रोज मेरी वाटर का, तब बस आप स्प्रे कर लीजिए, ठीक है। अगर आप एक गिलास बनाएंगे तो आपका 2 या 3 दिन आराम से चल जाएगा, फ्रिज में रख सकते हैं, ठीक है। पूरे बालों में लगा लीजिए, अच्छे से जो है मसाज भी करिए ताकि ब्लड सर्कुलेशन हो। हल्के हाथों से, अगर बहुत ज़्यादा आपका हेयर फॉल हो रहा है तो आप हल्के हाथों से ही मसाज करें, अगर तेज हाथों से कर दी तो आपका और भी ज़्यादा बाल गिरने लगेगा, ठीक है। पूरे बालों की लेंथ में जो है लगाएं अपने अच्छे से, बस आपको लगाना है स्कैल्प को ध्यान में रखते हुए और अपने बालों को ध्यान में रखते हुए। जूड़ा बना लीजिए, चोटी बना लीजिए। चोटी बनाए तो हल्की मतलब ढीली ढाली चोटी बनाए तो आप किसी टाइम भी इस रेमेडी को यूज कर सकते हैं और आपका जो भी फेवरेट शैम्पू है उससे आप अपने बालों को वॉश कर सकते हैं। रोज ही लगाएं मेरे हिसाब से तो मैं आपको बता रही हूँ, अगर आपको जल्दी अपने बालों को ग्रो करना है, अच्छा हेल्दी बनाना है तो आप इसको रोज लगाएं। अगर आप रोज नहीं लगा पा रहे हैं तो दिन, दिन में एक बार तो जरूर ही लगा लें या फिर हफ्ते में 3 बार लगाएं, ठीक है। लगाएं जरूर। जब आप यूज करेंगे तो आपको ऐसे ही लंबे खूबसूरत बाल मिलेंगे। और इस रेमेडी से रिलेटेड कुछ पूछना है तो मुझे कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगी। और अभी तक आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया तो लाइक भी कर लीजिए, शेयर भी कर लीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.